हलो क्लास, नर्सिंग रिसर्च क्लास चली रही है, आज अपन वेरिबल्स इन रिसर्च प्रोब्लम या वेरिबल्स, यह अपन देखेंगे, बहुत सिंबल है, लेकिन तोड़ा सा दियान रखना पड़ेगा, और इस पॉस्चन इस वेरिबल्स का शोट आंसर में या डेफिनी है, नर्सिंग रिसर्च क्या है, इसके बारे में देखें, उसको देखने के लिए उपर जो दिया हुआ जो आई बटन है, उसको क्लिक करें, तब एक प्लेलिस्ट खुल जाएगा, प्लेलिस्ट में सबसे पहला वीडियो देख लेना, इंड्रड़क्शन तो नर्सिंग रि है, क्योंकि सब प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, हर दिन प्लेलिस्ट में नया नया वीडियो आड़ होता जाता है, ठीक है, तो पूरी अब देख लो, तो concept clear हो जाएगा, ठीक है, so variables में explain कर रो, variables in research simply refers to a person, place, thing or phenomena, that means anything that you are trying to measure, आप कोई भी चीज़ जिसके बार में आप नापना चाह रही है, that in some way, as the name itself shows, it is the thing that varies, yes, मतलब जो different होता रहता है, ठीक है, जिसका आप नापना चाहता है, उसी चीज़ को variable कहेंगे, ठीक है, the researcher will try to understand on how, why differences in one variable are related to different in another variable, ये एक variable में अगर कोई difference आ रही है, तो दूसरा variable में भी difference आता है, ठीक है, दो तरीके में variable है, उसको explain करके, मैं एक example दूँँगा, तब आपको समझ में आ जायाएगा, concept क्या है, symbol है, एक पर तोड़ा दियान रख ले, researcher हमीशा एक variable में जो भी difference आयाएगा, वो दूसरा variable को क्यों affect करता है, कैसे affect करता है, ये ही mainly researches में देखता है, two type of variables है, one is independent variable, ठीक है, ये variable ऐसे हैं, जब तक researcher उसको manipulate नहीं करेंगे, या change नहीं करेंगे, ये stable रहेगा, ये change नहीं होगा, बाकी variables जैसा नहीं है, वो change होते हैं, ये जब तक manipulation नहीं करेंगे, ये change नहीं होगा, ठीक है, इतना समझो, आगे मैं next type experience करने पर पूरी समझा के, दुबारा दे दुआ dependent variable, the variable that depends on other factors that are measured, these variables are expected to change as a result of experimental manipulation on independent variable, ठीक है, अगर आप independent variable में कोई भी change लेके आ जायेगा, उस हिसाब से आपका dependent variable में भी change आयेगा, मैं एक example बुलता हूँ, सब लोग बैक चलाता होगा, accelerator दवा देंगे, speed बढ़ेगा, सही है ना, उसके अंतर कोई doubt है कि है, जब accelerator दवा देंगे, ये accelerator देंगे, बैक में तो accelerator देंगे, speed बढ़ेगा, ठीक है, so accelerator के ओपर speed dependent है, speed के ऊपर accelerator नहीं, ठीक है, स्पीड बढ़ता है एक्स रेटर अपने आप दताया चल देता नहीं है एक्स लेटर देता है उससाब से स्पीड बढ़ता है ke एलेब रहे है सो делает केरा इनदीपैंटेंट वैरिवल ठीडिन एन इन इंडिपने एन पैर आक्स लेटर है और डिपेंदेंट वैरिबल यह चेंज नहीं करेगा, dependent variable constant रहेगा, वो ही रहेगा जब उसको change करेगा dependent variable, that is the speed it keeps changing, ठीक है for changing dependent variable, you have to manipulate independent variable, इन दोनों का connection, और यह केसे effect कर रही है, यह समझना है, that is research ठीक है, simply मैंने समझाने के लिए कोशिश के independent variable और dependent variable क्या है, अब मेरे को लग रही है, सबको clear हो गया होगा, ठीक है, so मैं next slide में जाता हूँ, consider the statement, यह आपके लिए थोड़ा सा काम है so birth weight is lower birth weight is lower among the infants of alcoholic mother, alcoholic mother, than infants of non-alcoholic mother, non-alcoholic mother, so independent variable क्या है, dependent variable क्या है, यह आपको इस वीडियो के नीचे comment लिखके क्यों है independent और क्यों है dependent यह explain करके आपको बताना है, ठीक है, so variables समझ में आया होगा आपको, एक बार और अगर थोड़ा clear होना है, तो आपको वीडियो में दुबारा revise करके देख लेना, तो concept clear हो लेगा, ठीक है, जिनने भी चैनल को subscribe नहीं किया, subscribe करें, bell button प्रस करें, ताकि चैनल में जो भी next class आता रहेंगे, वो आपने आप updated रहेगा, ठीक है, so May God bless you all, Jai Hind